मोर माटी मोर खबर और Chhattisgarh की खबरों में आगे बढ़ने से पहले एक बड़ी खबर राजधानी भोपाल से आ रही है मध्य प्रदेश की। और राजधानी में एक बार फिर से लव जिहाद का एक कथित केस सामने आया है। इंस्टाग्राम पर दोस्ती कर दो नाबालिग बहनों से दुष्कर्म किया गया। समीर खान और उसके दोस्त पर दुष्कर्म का आरोप लगा है। पुलिस ने पॉक्सो एक्ट और 376 के तहत केस दर्ज कर दिया है। बजरंग दल के कार्यकर्ताओं के साथ ही पुलिस ने नाबालिगों को छुड़ा लिया है। आरोपियों ने भेल इलाके में नाबालिगों को बंधक बना लिया था। बैरागढ़ पुलिस ने दोनों ही आरोपियों को गिरफ्तार भी कर लिया है। तो बड़ी खबर राजधानी भोपाल से आ रही, जहां लव जिहाद का कथित केस आया। सीधे हम रुख करेंगे, दीपक द्विवेदी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। चाहेंगे कि एक बार फिर से ये लव जिहाद का मामला सामने आया, किस तरह से ये मामला उजागर हुआ और इस वक्त क्या कुछ चल रहा है।
जी बता दूं ललित, पूरा मामला भोपाल के बैरागढ़ थाने क्षेत्र का है। 19 तारीख को एक FIR दर्ज हुई थी जो अपहरण के तहत दर्ज की गई थी। उसके बाद जो नाबालिग की मां है वो सीहोर पहुंची थी और वहां पर बजरंग दल के कार्यकर्ताओं से मुलाकात की थी क्योंकि वो अपनी बच्चियों को ढूंढ रही थी। उसके बाद फिर यह पूरे मामले में जब भोपाल के बजरंग दल के कार्यकर्ताओं को यह मामला पता चला तो वो उन बच्चियों को ढूंढने के लिए लग गए और 21 तारीख की शाम को उन बच्चियों को दस्तयाब कर लिया बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने और फिर पुलिस को हवाले किया। इसके अलावा जो उनको बेला फुसलाकर, क्योंकि इनकी दोस्ती इंस्टाग्राम से हुई थी, तो जो लेकर गए थे होटलों में उनके साथ दुष्कर्म किया था, उन्हें भी गिरफ्तार कराने में बजरंग दल की अहम भूमिका रही और फिर उन्हें गिरफ्तार कराया बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने। उसके बाद पुलिस ने करीब 24 घंटे के बाद इस पूरे मामले में धारा 376 पॉक्सो एक्ट के तहत दो आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। इसके अलावा एक इनका नाबालिग साथी है उसके ऊपर मामला दर्ज किया और जिन्होंने इन नाबालिग को होटल दिया था उसे भी इस पूरे मामले में मुजरिम बनाया गया। तो कथित तौर पर कह सकते हैं इस पूरे मामले में 4 से 5 आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है और 376 पॉक्सो एक्ट के तहत यह मामला दर्ज किया गया है, जिसमें दो मुख्य आरोपी है और उसके अलावा अन्य सहयोग के तौर पर इस मामले में सामने आए हैं। तो कहीं ना कहीं यह कह सकते हैं राजधानी भोपाल में लव जिहाद के मामले ठहरने का नाम नहीं ले सकते। और यह भी कथित तौर पर जो है नाम, और ये जो आरोपी का फोटो देखेंगे टीवी पर, उन्होंने अपने हाथ में किस तरीके से हिंदू अपने हाथ में नाड़ा बांध के रखते हैं, कान में बाली पहन के रखते हैं, इस तरह के फोटो उन्होंने सोशल मीडिया पे वायरल किए हैं, अपने फोटो लगाए हैं अपने साइट्स पर। उसके बाद कई बार जो है नाबालिग बच्चियां इनसे प्रभावित होती है और फिर इस तरीके से उनके हवस का शिकार बनती है। तो कहीं ना कहीं इस पूरे मामले में अभी बैरागढ़ पुलिस मामला दर्ज कर रही है। हालांकि हमने आला अधिकारियों से बातचीत करने का प्रयास किया, वह भी इस मामले में अभी चुप्पी साधे हुए हैं। जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे दीपक इस पूरी जानकारी के लिए। तो पुलिस ने इस मामले को संज्ञान में लिया और दो लोगों की गिरफ्तारी भी हुई है। दोनों ही आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। और आप देख सकते हैं कि किस तरह से एक बार फिर से ये लव जिहाद का कथित केस सामने आया है। दो नाबालिग बहनों के साथ दुष्कर्म किया गया, लेकिन उन दोनों ही आरोपियों को अब पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया गया।